साथियों नमस्कार प्रतेक शास्की कर्मचारी को प्रतेक महिने यह उत्सुपता रहती है कि हम अपना वेतन या एरियर्स जो सासन की ओर से मुक्तान हुआ है उसे चेक करें इसके लिए उन्हें बैंक के चक्कन लगाना पड़े और आसानी से उसको चेक कर पाएं हलाक इसके लिए IFMIS Portal पर लागिन करने के पस्चाथ यह सुविधा उपलब है लेकिन हमारे बहुत सारे साथ ही यूजर नेम पासवर्ड इत्यादी का रख रखा उसका मेंटिनेंस इतना तक्नीकी रूप से सक्षम नहीं रहते कि उसको मेंटेन कर पाएं तो इसके लिए एक बहुत ही आसान तरीका मैं आपसे सेयर करूँगा कि आप बिना IFMIS Portal में लागिन किये बिना बैंक गए आप किस तरीके से हर महिने आपके खाते में मद्रदेश शासन के ट्रेजरी की तरफ से कितना वेतन या एरियर आया है उसको आप आसानी से चेक कर सके हैं आईए देखते हैं कैसे इसके लिए आपको अपने मुबाइल या कंप्यूटर या लैपटाप में किसी भी नेट ब्राउजर को ओपन करके उसके सर्च बॉक्स में या एड्रेस बार में आपको टाइप करना होगा MP-Tresary जैसे आप MP-Tresary.gov.in type करेंगे और इंटर करेंगे आप डारेक्ट्रेट आप Treasuries & Accounts की वेबसाइट पर पहुँच जाएगे यह इसका नया इंटरफेस आपको दिख रहा होगा यहां पर आपको सबसे नीचे पहुचना है यह रिपोल्ट का आप्सन है इस रिपोल्ट के पहले और आपसन में ए-payment status रिपोल्ट पर क्लिक करना है जैसे ही आप ही आप क्लिक करेंगे यह इंटरफेस आपको दिखाए देगा ध्यान से को आप समझेंगे यहां पर चार फील्ड हैं इन चार फील्ड पर जानकारी इंटर करते ही आपके एकाउंट में ट्रेजरी की तरफ से कितने पेमेंट हुए हैं, बेतन, एरियर, सहित, वो आप बड़ी आसानी से चेक कर सकते हैं चलिए एक उदाहरण से चेक करते हैं, मैं अपना ही एक्जामपल ले लेता हूँ इसके लिए आपको यहाँ पर वर्स टाइप करना होगा, वो भी YYYY फार्मेट में, माल लीजे मैं 2021 का चेक करना चाहता हूँ और यहाँ पर जो दूसरी टैप है, उसमें मन्थ आपको इंटर करना होगा और यह मन्थ MM फार्मेट में होना चाहिए, डिजिट में, जैसे जनवरी के लिए 01, फर्वरी के लिए 02, दिसंबर के लिए बारह होगा फिर यहाँ पर आपको अपने बैंक IFC कोड और अकाउंट नंबर इंटर करना होगा यहाँ पर इस फील्ड में आपको बहुत साथानी बरतनी है इस फील्ड में आपको जो बैंक IFC कोड है, उसको अंग्रेजी वर्ड माला के कैपिटल लेटर में इंटर करना होगा इसमाल में अगर इंटर करते हैं तो accept नहीं करेगा इतना करने के पस्चाद आपको generate report बटन पर क्लिक करना होगा जैसे ही आप generate report बटन पर आप क्लिक करेंगे आपके सामने ये interface आपकी जानकारी के साथ उपलंग होगा यहां पर आप देख पा रहे हैं कि दिसम्बर 2021 में salary के थूर एरियर के थूर और एरियर के थूर किस प्रकार से किस डीडीयों के द्वारा किस voucher नंबर किस चेक नंबर के थूर आपके account में पैसा जमा हुआ है तो इस प्रकार से पूरी जानकारी बड़े आसानी से आप एक अत्रिक कर सकते हैं तो यह बहुत ही important जानकारी थी आप सभी सम्माने खासकर सिक्षक साथियों के लिए कि आप बिना treasury गए बिना bank गए बिना treasury के IFMIS में लॉग इन किये आप बहुत आसानी से mp treasury.gov.in पर visit करके report option पर पहुँच करके आप अपने वेतन एवं areas की जानकारी date एवं voucher number सहित बहुत आसानी से आप चेक कर सकते हैं तो मित्रो आज के इस video में इतना ही अगले video में सेग्र ही आप से मुलाकात होगी तब तक के लिए जय है